नमस्कार दोस्तों, namaste KYP YouTube channel में आपका स्वागत है। और आज के वीडियो में हम बताने जा रहे हैं कि आप राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा जो वोटर लिस्ट जारी किया गया है उसको आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी आप अपने वार्ड स्तर पे, यानी आप अपने वार्ड स्तर पे वोटर लिस्ट डाउनलोड करके उसको सुरक्षित रख सकते हैं, क्योंकि उसकी ज़रूरत फिर जब 2026 में चुनाव पड़ेगी तो पड़ती है। और उसके साथ साथ ही जब आपको निवास बनवाना पड़ता है तो इसकी ज़रूरत पड़ती है, या और भी ऐसे काम आते हैं जिसमें वोटर लिस्ट की ज़रूरत पड़ती है, तो उस समय आपके पास वोटर लिस्ट नहीं होते हैं। तो इसलिए आप इस वोटर लिस्ट को डाउनलोड करके अपने पास सुरक्षित रख सकते हैं या प्रिंट आउट निकलवा करके अपने पास सुरक्षित रख सकते हैं। तो इस वोटर लिस्ट को आप कैसे डाउनलोड करेंगे और किस वेबसाइट से डाउनलोड करेंगे, इस सारी चीज़ हम इस वीडियो में बताएंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं कि हम स्टेट इलेक्शन कमीशन बिहार के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं। और इसके पहले हम आपको बता दूं कि इस वेबसाइट की लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, उस लिंक पे क्लिक करके आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। अब आपके सामने यहाँ राइट साइड में थ्री लाइन्स दिख रहा है, इस थ्री लाइन्स पे आप जब क्लिक करेंगे तो एक पॉपअप ओपन होगा और उस पॉपअप में आपको पीडीएफ डाउनलोड करने का ऑप्शन देगा। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं कि हम जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो एक पॉपअप ओपन होकर के इस तरीक़ा से शो करता है। उसके बाद आप इसमें देखेंगे लिखा है वोटर्स कॉर्नर, और इस वोटर्स कॉर्नर्स के दो नंबर पे आप देखेंगे तो लिखा मिल जाएगा डाउनलोड इलेक्ट्रॉल रोल पीडीएफ। अब हम इस पे क्लिक करेंगे। जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे तो फिर से एक नया पेज ओपन होगा। जो नया पेज ओपन होगा वो इस प्रकार से शो करेगा और आपसे यहाँ पे आपका डिस्ट्रिक्ट मांगेगा, उसके बाद आपसे आपके ब्लॉक मांगेगा। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं कि आ गया है। अब यहाँ पे हम डिस्ट्रिक्ट अपना सेलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद हम अपना ब्लॉक सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद हम अपना पंचायत सेलेक्ट करेंगे। वैसे ही आप धीरे धीरे कर करके तीनों चीज़ें अपना सेलेक्ट कर लेंगे और पंचायत सेलेक्ट करने के बाद आप अपना यहाँ से वार्ड सेलेक्ट कर लेंगे। जब अपना वार्ड सेलेक्ट कर लेंगे उसके बाद आपके सामने तीन ऑप्शन शो करेगा जो इस प्रकार से दिखेगा। इसमें एक होगा मदर रोल, उसके बाद होगा सप्लाई रोल वन, उसके बाद होगा सप्लाई रोल टू। तो यहाँ पे आपको मदर रोल पे क्लिक करना है, उसके बाद आपको डाउनलोड पीडीएफ पे क्लिक करना है, न कि सप्लाई रोल वन या सप्लाई रोल टू पे, क्योंकि मदर रोल में ही पूरा वोटर लिस्ट की संख्या दी हुई रहती है। तो हम डाउनलोड पे क्लिक करते हैं, उसके बाद आपसे परमिशन मांगता है ओके का। ओके करने के बाद फिर से यहाँ डाउनलोड करने को बोलता है, डाउनलोड कर लीजिए। उसके बाद आपके सामने इस तरीके से पूरा पीडीएफ ओपन हो जाएगा जो वोटर लिस्ट का पूरा संख्या दिखाएगा जी कितने लोगों का इसमें नाम है और आपका निर्वाचन क्षेत्र संख्या शो करेगा। जैसे कि हम वार्ड नंबर सोलह का डाउनलोड किए हैं तो वार्ड नंबर सोलह दिखा रहा है। अब यहाँ पे आप इसको ड्रैग करके पूरा देख सकते हैं आप अपना पीडीएफ, इसमें कितने लोगों का नाम दिया हुआ है और कितने वोटर्स हैं। इस तरीके से आप अपना शो कर सकते हैं, देख सकते हैं।
और अच्छे से चाहे तो इसको प्रिंट करा करके देख सकते हैं। तो ये रहा आपको अपना वोटर लिस्ट डाउनलोड करने का तरीका। इसके बाद इसमें जो सप्लाई वन और सप्लाई टू दिया था, तो सप्लाई वन में होता है क्या है, सप्लाई रोल वन पे क्लिक करके हम जब डाउनलोड पीडीएफ पे क्लिक करते हैं तो ओके का परमिशन मांगता है। ओके जब कर देते हैं तो फिर से डाउनलोड करने को बोलता है, डाउनलोड कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको शो करता क्या है, तो शो ये करता है कि आपके वार्ड नंबर में जितने लोगों की नए नाम जुड़े हैं उन नए नामों की लिस्ट शो करता है। और यहाँ पे जो जो लोग नए जुड़े हुए हैं वोटर लिस्ट में उनका सारा नाम शो करता है और उनकी गृह संख्या, उनकी क्रमांक संख्या शो करता है। तो इस तरीके से आप अपना वोटर लिस्ट डाउनलोड कर सकते हैं और इसको सुरक्षित रख सकते हैं। तो इसी तरीके के नए नए जानकारी के साथ हम मिलते रहते हैं। तो आप अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा ले, क्योंकि जब जब भी हम नया वीडियो डालेंगे तो आपके पास नया नोटिफिकेशन जाता रहेगा, तो आप उस वीडियो को देख करके अपना लाभ उठा सकते हैं। तो इसी तरह से नए जानकारी के साथ फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए इतने देर तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।